मां कालका को नमन करता हूं, बड़े बुजुर्गों को प्रणाम, बच्चों को ढेर सारा प्यार। देवगुरु बृहस्पति आपके जीवन को संतुलित करने वाले, आपके जीवन को बैलेंस करने वाले अगर कोई ग्रह हैं तो वो सूर्य और बृहस्पति है। तो देवगुरु बृहस्पति एक सौ उन्नीस दिनों के लिए वक्री हो जाएंगे। तो वक्रता होती है अपनी मौलिक चाल से अलग तरह से चलना। एक सौ उन्नीस दिन तक, नौ अक्टूबर से यह तारीख शुरू हो रही है और चार फरवरी दो हज़ार पच्चीस तक गुरुदेव गुरु महाराज जो देवताओं के गुरु हैं वो वक्री रहेंगे। क्या होगा मेष से मीन तक का हाल वो बताएंगे। लेकिन कई लोग भ्रम फैलाते हैं कि इसी उल्टे चलने लगते हैं, धीमापन आता है ऑलरेडी स्लो प्लानेट है, तो इससे रुकावटें होती हैं क्योंकि संतान के कारक हैं, शादी के कारक हैं, धन के कारक हैं, शिक्षा के कारक हैं। तो ऐसा नहीं है। वक्रता कई बार बता चुके हैं। वक्रता में ग्रह अपना कारकत्व खो देते हैं। देवगुरु बृहस्पति का कारकत्व है संतोष करके जीवन जीना और ज्ञान का प्रचार प्रसार करना। लेकिन जब वो ग्रह वक्री होते हैं तो ऐसा व्यक्ति ज्ञान का प्रचार प्रसार तो करता है, लेकिन उसकी एक उचित फीस या उससे ज्यादा लेता है, क्योंकि उसे पता है ये कलयुग है। तो वक्रता जो पहले शिक्षा होती थी, शिक्षा लोग गुरुकुल में फ्री देते थे और वहीं उनको जो भिक्षा में दीक्षा में मिल जाता था वो ले लेते थे। अब ऐसा नहीं है, उसकी एक बाकायदा फीस रखी गई है। तो यही वक्रता है। मेष से मीन तक का क्या हाल होगा, क्योंकि लंबा गोचर है, डिटेल में बताएंगे, आपको समझना होगा इसको, क्योंकि vrishabh rashi में गोचर कर रहे हैं। द्वितीय भाव में ये गोचर मेष लग्न और मेष राशि वालों के होगा। द्वितीय भाव में इस गोचर होने की वजह से धन अचानक से बढ़ेगा, रुपया पैसा बढ़ेगा, कुटुंब बढ़ेगा, ज्ञान बढ़ेगा, ज्ञान से पैसे का अर्जन बढ़ेगा। लेकिन वाणी में उतार चढ़ाव रहेगा, वाणी में कठोरता रहेगी, खर्चे भी बढ़ेंगे, भौतिकता में पैसे खूब खर्च होंगे, लेकिन पैसे की आवक खत्म नहीं हो रही है, पैसे की आवक कम नहीं हो रही, इसलिए डरना घबराना नहीं है, क्योंकि ज्योतिषी डरने घबराने लग, कई ज्योतिषी ये कहते हैं सेकंड हाउस में तो दिक्कत कर जाएगा, अरे बिल्कुल दिक्कत नहीं करेगा। रुपया पैसा घर गाड़ी बंगला खरीद रहे हैं, खर्चे को हाई फाई करेंगे, भौतिक मेटलिस्टिक लाइफ में करेंगे। ऊर्जा जरूर व्यर्थ के कामों में अगर खर्च हो रही है तो उसे कंट्रोल करने की कोशिश करिएगा। जो भी नए अवसर मिलेंगे, क्योंकि ये द्वितीय भाव में बैठ के छठा भाव जो कि नौकरी का होता है, नवम भाव जो कि दस नवी दृष्टि जो कि दसम भाव में पड़ेगी, तो कहीं ना कहीं करियर और नौकरी में देख रहे होंगे तो रुपया पैसा करियर नौकरी अच्छी होने वाली है, प्रमोशन मिलने वाला है। जिनकी भी मेष लग्न और मेष राशि है, नौकरी में अच्छे आचार विचार मिलेंगे, धैर्य रखना होगा, नए अवसरों पर का मौका मिलेगा जिसमें लाइफ में जीवन बेहतर होगा। इसकी एक दृष्टि अष्टम भाव में भी होगी तो कोर्ट कचहरी से मुक्ति मिल सकती है, अचानक धन प्राप्ति हो सकती है, इंश्योरेंस से फंसा हुआ पैसा मिल सकता है, कर्ज में अटका हुआ पैसा मिल सकता है, और ससुराल पक्ष से अगर कुछ तलखियां थी, कोई दिक्कतें थी तो उसमें भी लाभ मिलेगा। ऐसे लोग इस दौरान काफी चपल हो जाएंगे, काफी होशियार हो जाएंगे और अपनी बातों से भी लोगों को कहीं ना कहीं अट्रैक्ट करेंगे। अब बात कर लेते हैं वृषभ राशि वृषभ लग्न वालों की। तो निश्चित तौर पर वक्री का प्रभाव अगर बात करें तो आपके लग्न में रहेंगे तो कॉन्फिडेंस बढ़ा चढ़ा रहेगा, मोटापा कम होगा। उसी के साथ साथ विवाह में लाभ होगा, संतान की प्राप्ति होगी, रुपया पैसा मिलेगा, वीजा, यात्रा, विदेश यात्राएं के लिए मौका तलाश रहे थे, नहीं हो पा रही थी, होगी अब। उसी के साथ साथ खास तौर से लग्न में बैठे होने की वजह से शेयर मार्केट, सट्टे मार्केट से भी लाभ होगा। अचानक धन प्राप्ति के योग बनते हैं, धार्मिकता बढ़ेगी, खूब मंदिरों में जाएंगे, किसी बड़े तीर्थ स्थल में जा सकते हैं, पैतृक संपत्ति में लाभ मिल सकता है, माता पिता से लाभ मिलेगा, अचानक धन प्राप्ति के योग हैं। उसी के साथ साथ थोड़ा व्यक्तिगत जीवन में उथल पुथल हो सकती है, क्योंकि थोड़ा जल्दबाजी में काम करेंगे, गुस्सा थोड़ा ज्यादा बढ़ सकता है, तो पारिवारिक मामलों में थोड़ी असहमति हो सकती है, छोटे मोटे वाद विवाद हो सकते हैं, उस पर रिश्तों में संतुलन बनाने की जरूरत है। अगर बाकी देखा जाए तो सेहत अच्छी रहेगी, जीवन बेहतर रहेगा और खास तौर से लाइफ में आगे बढ़ेंगे। खान पान पर ध्यान देना होगा, अपनी लाइफ में करियर में आगे बढ़ने के लिए ध्यान देना होगा। शिक्षा बेहतर होने का मौका मिलेगा, लेकिन जितनी आप उम्मीद कर रहे थे इस दौरान अगर कोई एग्जाम है उतनी सफलता नहीं मिलेगी। अब बात कर लेते हैं मिथुन लग्न और मिथुन राशि वालों की। निश्चित तौर पर आपके बारहवें भाव पे विदेश यात्रा से लाभ होगा, अचानक धन प्राप्ति होगी, खर्चे लेकिन बढ़े चढ़े रहेंगे। शिक्षा के लिए विदेश जा सकते हैं, नौकरी से संबंधित चीजों के लिए विदेश जा सकते हैं, पति पत्नी भी बाहर जा सकते हैं, या ये भी हो सकता है अपने पार्टनर की वजह से आप विदेश घूम आए। इस दौरान उच्च शिक्षा के लिए प्रयासरत हैं तो शुभ समाचार मिलेंगे। आपको अपने प्रयास रखने होंगे। ध्यान, अध्यात्म, मोक्ष की तरफ खूब लिखेंगे, पढ़ेंगे, समझेंगे और समाज सेवा भी इस दौरान आप कर सकते हैं। उसी के साथ साथ स्पिरिचुअलिटी में मन लगेगा, खूब वहां पे मन आपका आगे बढ़ेगा और धैर्य और समझदारी से जीवन आगे रहेगा। खास तौर से चौथे भाव में दृष्टि होने की वजह से घर, गाड़ी, बंगले खरीद सकते हैं, नौकरी अच्छी रहेगी और जितना ही गूढ़ विद्या में, चाहे ज्योतिष हो, चाहे योग हो, चाहे आयुर्वेद हो, चाहे सनातन शास्त्र हो, इन सब में खूब रुचि लेंगे और एक नेक्स्ट लेवल पे जाएंगे। यही वो समय होगा जब आपको एक गुरु भी मिल सकता है जो कि आपको आगे लाइफ में रास्ता दिखाएगा, या कह लीजिए एडवाइजर मिल सकता है जो कि आपको लाइफ में आगे बढ़ाएगा। अब बात कर लेते हैं कर्क लग्न और कर्क राशि वालों की। आपके ग्यारहवें भाव का गोचर है, अपार धन मिलने वाला है, सामाजिक पद प्रतिष्ठा बढ़ने वाली है, फ्रेंड सर्किल बढ़ने वाला है, संतान से लाभ होगा, विवाह के प्रस्ताव में लाभ मिलेंगे, प्रेम विवाह शादी में परिवर्तित हो सकता है, संतान अच्छा करेगी, शिक्षा में से लेके हर जगह बड़े निवेश करेंगे, बड़े इन्वेस्टमेंट करेंगे, बड़ी घर गाड़ी बंगला ले सकते हैं और खास तौर से वैवाहिक जीवन में भी मधुरता आएगी, जीवन बेहतर होगा। जीवन साथी के साथ अच्छे संबंध बनाए रखने के लिए उनको समय भी देना होगा, उसका ध्यान रखिएगा। भाई बहनों से रिश्तों में तलखियां आ सकती हैं, पड़ोसियों से विवाद हो सकता है, पैतृक संपत्ति में छोटा मोटा नुकसान हो सकता है। हालांकि धन कमाने के लिहाज से यह समय बहुत अच्छा है, किसी महत्वाकांक्षा को पूर्ण करने के लिहाज से समय बहुत अच्छा है, किसी बड़ी इच्छा की पूर्ति के लिए यह समय बहुत अच्छा है।
अब बात कर लेते हैं मेष सिंह लग्न और सिंह राशि वालों की। आपके भाई दसम भाव में ये गोचर हो रहा है। निश्चित तौर पर कैरियर में बड़े बदलाव आएंगे। कैरियर में अब आप बहुत करियर ओरिएंटेड में मनी ओरिएंटेड हो जाएंगे। आप कहेंगे अगर मैं अपनी कहीं ना कहीं टाइम यहाँ दे रहा हूं, अपनी एनर्जी दे रहा हूं, तो उसके अनुकूल ही मुझे पैसा मिलना चाहिए। बड़े कैलकुलेटिव हो जाएंगे। करियर में लाभ भी मिलेगा। जनवरी से मार्च के बीच प्रमोशन के भी चांसेस बनते दिखते हैं। थोड़े से चैलेंजेस भी आ सकते हैं अगर अधिकारियों से पहले से नहीं बनती थी तो इस गोचर में, अगर पहले से बनती थी कोई दिक्कत नहीं रहेगी। अवसरों को परखने, प्रमोशन को लेने में थोड़ा ध्यान रखिएगा। ये भी हो सकता है कहीं यात्रा करनी पड़े प्रोफेशन से संबंधित, और ये भी हो सकता है कहीं अनचाही जगह ट्रांसफर भी हो जाए इस दौरान। धन वृद्धि के संकेत है, घर गाड़ी बंगला खरीद सकते हैं। उसी के साथ साथ रुपया पैसा बढ़ेगा, कुटुंब का विस्तार होगा, समझदारी से काम करेंगे, नौकरी में तरक्की होगी, लेकिन शत्रु छोटा छोटा बीच बीच में परेशानी करते रहेंगे। सीनियर बॉसेस के साथ अच्छी बनेगी। अगर पास्ट रिश्ते खराब थे तो जरूर दिक्कत होगी, अदरवाइज पहले अच्छे थे तो इस दौरान और अच्छे रिश्ते हो जाएंगे। करियर में तरक्की, जो लोग फाइनेंस फील्ड में, एडवाइजरी फील्ड में, शिक्षा फील्ड में, उनको खासा लाभ मिलेगा। अब बात कर लेते हैं कन्या लग्न और कन्या राशि वालों की। निश्चित तौर पर आपके नवम भाव में हो रहे हैं तो अपने आप में ही शुभ हो गए। धार्मिकता खूब बढ़ेगी, लेकिन बीच बीच में कंफ्यूज होंगे, बीच बीच में नास्तिकता भी पकड़ लेंगे, उसका रास्ता आप अख्तियार कर लेंगे, तो उसको ध्यान दीजिएगा। विदेश यात्रा में लाभ होगा, वीजा ग्रीन कार्ड रुका हुआ था मिल जाएगा। पैतृक संपत्ति में रुकावट आ सकती है, पिता से लाभ मिलेगा, पिता का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, लेकिन पिता के संबंधी पिता के साथ रिश्तों में और पिता के पैसों में थोड़ी रुकावट आ सकती है। नवम भाव में होने की वजह से लग्न को देखेंगे, कॉन्फिडेंस बढ़ा चढ़ा रहेगा, कोई बड़ी डील साइन कर सकते हैं, कोई बड़ी महत्वाकांक्षी योजना को रूप दे सकते हैं। तृतीय भाव पे दृष्टि, भाई बहनों से अच्छा रहेगा, यात्रा रहेगी। पंचम भाव में दृष्टि, प्रेम संबंध में बेहतरी आएगी, जीवन बेहतर होगा। सकारात्मक बदलाव लेकर आया है। ऐसे लोगों को इस दौरान खूब पूजा पाठ, तीर्थ स्थल में जाना चाहिए, नारायण विष्णु भगवान की पूजा करनी चाहिए, उनके मंदिरों में जाना चाहिए। पारिवारिक जीवन बेहतर रहेगा, पुराने जीवन में पुराने दोस्तों से पुराने रिश्तेदार घर में आएंगे, सकारात्मक जीवन रहेगा। काम में हालांकि मेहनत खूब करनी होगी, लेकिन पद प्रतिष्ठा नौकरी के लिए यह समय बहुत अच्छा है। अब बात कर लेते हैं तुला लग्न तुला राशि वालों के। अष्टम भाव में ये गोचर है, वहां वक्री हो रहे हैं, तो अब अपने ज्ञान से, गूढ़ विद्या से, ज्योतिष से पैसा कमाने का समय आ जाएगा, या आयुर्वेद से, या योग से, या इस तरह के किसी भी शास्त्र से, और खूब पैसा इस दौरान आएगा। नौकरी व्यापार में तरक्की करेंगे। विदेश यात्राएं भी इस दौरान खूब होंगी, जो कि बहुत लाभप्रद रहेंगी और आपका को हर कोई पसंद करेगा। और खासतौर से इस दौरान कोई घर, गाड़ी, बंगला खरीदने का भी निर्णय ले सकते हैं। धन संबंधी मामलों में इन्वेस्टमेंट बस सोच समझ के करिएगा, जीवन बेहतर रहेगा। ओवरऑल देखा जाए आध्यात्मिक आध्यात्मिकता की ओर झुकाव बढ़ेगा, मानसिक शांति रहेगी और जीवन बेहतर रहेगा। बात कर लेते हैं वृश्चिक लग्न वृश्चिक राशि वालों की। वृश्चिक लग्न वृश्चिक राशि वालों सप्तम भाव में गोचर है। विवाह में जो लोग अरेंज मैरिज में उन्हें परेशानियां आएंगी, जो लव मैरिज में उन्हें लाभ मिलेगा। जो लोग अपनी मर्जी से शादी करना चाह रहे हैं तो शादी फिक्स हो जाएगी। जिन लोगों को शादी में दिक्कतें आ रही थी उनकी शादी भी जनवरी के अराउंड होगी। उसी के साथ साथ व्यापार बढ़ेगा, खासतौर से अगर खाने पीने का काम करते हैं, शिक्षा का काम करते हैं, किताब कॉपियों का काम करते हैं, बेहतर रहेगा। हालांकि अगर कर्ज लेन देन का काम है तो उतार चढ़ाव रहेगा, पुराने रिश्तों में खटास आ सकती है सगे संबंधियों के साथ। अपनी वाइफ और अपने पार्टनर के साथ खूब डिप्लोमेटिक होकर काम करेंगे, धन और संपत्ति के मामलों में बेहतरी आएगी। निश्चित तौर पर इमोशनल भी इस दौरान रहेंगे, धन संपत्ति रुपया पैसा बढ़ेगा, महत्वाकांक्षा बढ़ेगी, भाई बहनों से संबंध बेहतर होंगे, धैर्य और विवेक से हर स्थिति का निपटारा करिएगा। अब बात कर लेते हैं धनु लग्न धनु राशि वालों की। निश्चित तौर पर छठे भाव में गोचर है, पेट की समस्या, गॉल ब्लेडर की समस्या, लिवर की समस्या, पाचन तंत्र की समस्या परेशान करेगी। छठे भाव में गोचर, शत्रु बीच बीच में उठेंगे और परेशान करेंगे, नुकसान नहीं कर पाएंगे लेकिन परेशान जरूर करेंगे। कैरियर में छोटा मोटा उथल पुथल आ सकता है, स्वास्थ्य का पूरा समय ध्यान देना होगा। नौकरी में जहां कर रहे हैं अगले एक चार महीने तक वहीं करते रहें तो बेहतर रहेगा। उतार चढ़ाव के बावजूद धन की प्राप्ति होगी, विदेश यात्रा हो सकती है। उसी के साथ साथ द्वितीय भाव में दृष्टि होने की वजह से आपके प्रयासों को फल मिलेगा। हालांकि इस गोचर के एंड में फरवरी महीने में आपको लाभ मिलता हुआ दिखता है। नौकरी की तलाश फरवरी अराउंड कर सकते हैं, तब लाभ मिलेगा। बात कर लेते हैं मकर लग्न और मकर राशि वालों की। पंचम भाव में गोचर है, अगर विवाह में समस्या आ रही थी खासतौर से प्रेम विवाह में हल हो जाएगी। शेयर मार्केट से लाभ होगा, व्यक्तियों के लिए अच्छा समय रहेगा। वित्तीय मामलों में थोड़ा ध्यान दीजिएगा, शेयर मार्केट से लाभ होने के संकेत हैं। उच्च शिक्षा में रुकावट आएगी लेकिन प्रेम प्रसंग में लाभ होगा। संयम से काम लीजिएगा, धैर्य रखिएगा, नहीं तो चीजें दिक्कतें हो सकती हैं। कोई भी योजना बड़ी बना रहे हैं तो ध्यान दीजिएगा। बात कर लेते हैं कुंभ लग्न कुंभ राशि वालों की। चौथे भाव का गोचर है, घर गाड़ी बंगला मिलेगा, खूब अच्छा घर मिलेगा, नया इन्वेस्टमेंट करेंगे, प्रॉपर्टी में लाभ होगा, शेयर मार्केट में लाभ होगा, माता को लाभ होगा, माता से लाभ होगा, माता के स्वास्थ्य का लाभ होगा, करियर बेहतर होगा, पैतृक संपत्ति में लाभ होगा, नई नौकरी की तलाश में तो अच्छी नौकरी मिलेगी। निश्चित तौर पर विदेश यात्रा रहेगी, खासतौर से आध्यात्मिकता में ध्यान देंगे, वहां पे से धन अर्जन भी कर सकते हैं। परिवार में छोटी मोटी अनबन हो सकती है, उससे निपट लेंगे। अपने लक्ष्य पर फोकस रखिएगा, एनर्जी अपनी सही जगह लगाइएगा तो लाभ मिलेगा। अब बात कर लेते हैं मीन लग्न मीन राशि वालों की। तृतीय भाव में गोचर है, बलशाली गोचर है, भाई बहनों से लाभ, यात्राओं से लाभ, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, विवाह में लाभ मिलेगा, प्रेम संबंधों में लाभ मिलेगा, भाग्य उदय होगा, भाग्य से लाभ मिलेगा और निश्चित तौर पर अधिकारी वर्ग आपका सपोर्ट करेगा। कोई बड़ी महत्वाकांक्षा पूर्ण होगी, धन रुपया पैसा पद प्रतिष्ठा बढ़ने जा रहा है, धन के मामले में सकारात्मक बदलाव आएगा, कार्य क्षेत्र में अचानक प्रतिष्ठा बढ़ेगी, अचानक गुड पॉजिटिव रिजल्ट मिलेंगे, आपके प्रयासों को सराहा जाएगा, स्वास्थ्य बेहतर रहेगा, जीवन अच्छा रहेगा। खास तौर से हर डिसीजन सोच समझ के लीजिएगा। तो ये था गुरुदेव देवगुरु बृहस्पति के गोचर में वक्री होने का राशिफल। तो शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए, औरों तक पहुंचाइए। आज के फिलहाल प्रतीक भट्ट का बहुत बहुत धन्यवाद।